नमस्कार साथियों, कैसे आप सभी? आशा करता हूँ बहुत अच्छे होंगे। भाई कैसी क्लास लगी एक बार ये बता देंगे सभी बच्चे। आपको आशा करता हूँ बहुत मज़ा आया होगा कल की क्लास में। पहली क्लास थी पर बहुत अच्छी क्लास हुई थी, मुझे भी कहीं ना कहीं लगा था। मैं कोशिश करूंगा ऐसी क्लास की। आज की क्लास को शुरू करने से पहले मैं दो चीज़ बताता हूँ, हम इस क्लास को लेके चलेंगे। पहले मैंने आपके लिए ट्वेंटी एमसीक्यू रखे हैं जो आपके पूरे के पूरे प्रीवियस ईयर बेस्ड है। देन मैंने olympic के सवाल जितने भी अभी तक एसएससी टीचर्स ने पूछे हैं वो सारे सवाल विद एक्सप्लेनेशन और हिंदी इंग्लिश दोनों में रखे हैं। बट जो हमारी ट्वेंटी क्वेश्चन की पीडीएफ है ये इंग्लिश में है और मैं हिंदी में भी एक्सप्लेन करता हुआ चलूंगा। पर जो मैंने olympic के सवाल रखे हैं वो दोनों में हिंदी और इंग्लिश में और एक्सप्लेनेशन के साथ है, उसकी पीडीएफ भी आपको मिल जाएगी क्लास के बाद, है ना। तो olympic से जो भी सवाल आने होंगे ना वो इस वीडियो से बाहर नहीं आएंगे, चाहे किसी भी प्रकार के सवाल आ जाओ। ये olympic का पंचनामा आज हम करने वाले हैं। पहले अपने 20 क्वेश्चन जो प्रीवियस ईयर बेस होते हैं, क्योंकि टीसीएस हमेशा से ही प्रीवियस ईयर पे खेलती है, तो हम भी 20 क्वेश्चन वो लेके चलेंगे। देन अपने olympic के सारे सवाल लेके चलेंगे। एक टॉपिक स्टैटिक्स का रोज कवर करके चलेंगे और मेरे साथ नोट्स बनाने चलना, आप सक्सेस मिलेगी। ये अपना everexam है, सिलेक्शन की भरमार रहती है ही इंस्टीट्यूट से इंजीनियरिंग के क्षेत्र में, है ना। कहते हैं ना कि भाई चलो पहले क्वेश्चन की शुरुआत ना एक चीज से करते हैं। आप सभी इंजीनियर हो, कहीं ना कहीं इंजीनियर ही हो, है ना। कुछ डिप्लोमा वाले बच्चे वो भी इंजीनियर ही हैं। तो हम क्या बोलते हैं, जय इंजीनियर विजय इंजीनियर। आइए शुरुआत कर देते हैं मेरे भाई। चलो पहला सवाल है हमारा, Where did Lord Wavell call the conference between Congress and Muslim League leader to reach an agreement? है ना। सवाल बहुत प्यारा बनाया है और ये सवाल ना एसएससी के जो सेलेक्टर बैठते हैं उन्होंने वाकई में फ्रेम करा है। बहुत अच्छा सवाल है। और ये मैं बता दूं जो जो 2023 के अंदर आपका ssc je हुआ है उसी के अंदर ये आया हुआ है, है ना। ये 11 तारीख की शिफ्ट में था पेपर, फर्स्ट शिफ्ट में 11 की में। ए आंसर दे रहे हैं लखनऊ। देखो यही तो इसमें खेल में मैंने बताया ना आपको, ये वाला जो सवाल दिया है एग्जामिनर ने कुछ सोच समझ के दिया है। ए आंसर जो इसका बता रहे हैं ना बेटा, देखो जो लॉर्ड वेवल था, ये लॉर्ड वेवल आपको दिया है। अगर ये लॉर्ड वेवल आपको सवाल में दिया है तो उसका कुछ रीजन होगा पीछे। बेटा ये लॉर्ड वेवल जो था, जो भारत में रहा था, ये रहा था 1943 से आया था। किससे? 1943 से आया था, माउंटबेटन ने बुलाया था। वेवल प्लान इसको हम कहते हैं। बोर्ड पे लाइट आ रही है, बोर्ड पे लाइट आ रही है, चलो इसका हम देख लेते हैं कहाँ से होगी। अब ठीक हो गया होगा शायद, है ना, अब ठीक हो गया होगा मेरे भाई, है ना। चलो, तो लॉर्ड वेवल जो था वो 43 में वेवल प्लान आया था, इसका वेवल प्लान शिमला समझौता था। तो आपने सीधा मुस्लिम लीग देखा मेरे भाई और क्या सोचने लगे, जी ये तो लखनऊ पैक्ट हुआ था जो 1916 के अंदर हुआ था, मुस्लिम लीग और आईएनसी के बीच। पर सवाल बिल्कुल अलग है, सवाल बिल्कुल अलग है। चलो मैं पहले तुम्हें लखनऊ पैक्ट बता देता हूं, इसको लिखते चलना। लखनऊ पैक्ट, लखनऊ पैक्ट के जितने भी फैक्ट हैं मैं सारे बताता हुआ चलूंगा, सारे मेरे भाई लिखते हुए चलेंगे। देखो लखनऊ पैक्ट में क्या हुआ था मैं बताता हूं। ये हुआ कब था, तो 1916 के अंदर ये हुआ था। कहां पे हुआ था, तो जैसा ही इसके नाम में है लखनऊ के अंदर हुआ था। किस किस के बीच में हुआ था, तो ये हुआ था मेरे भाई मुस्लिम लीग के बीच में। किसमें, मुस्लिम लीग के बीच में एंड आईएनसी के बीच में। आईएनसी को हम बोलते हैं इंडियन नेशनल कांग्रेस, जिसका गठन हो गया था कब, अठारह सौ पिचासी के अंदर, इंडियन नेशनल कांग्रेस। इनके बीच में क्या था भैया, एक समझौता बना था कि जिसे लखनऊ पैक्ट के रूप में जाना जाता है। मुस्लिमों को अलग एक सेपरेट इलेक्टोरेट देने के लिए ही इसमें क्या समझौता बना था। उस टाइम, जिस टाइम ये आ, समझौता हुआ था 19 में, तो आईएनसी के प्रेसिडेंट पूछते हैं कि इंडियन नेशनल कांग्रेस के प्रेसिडेंट कौन थे, बहुत बार पूछा है, तो वो थे आरसी मजूमदार। कौन थे? मजूमदार, अंबिका चरण मजूमदार कह देते हैं, पूरा नाम लिख लो, अक्सर पूछा जाता है। कौन थे भैया, एक बार लिख लेंगे, अंबिका चरण मजूमदार, ये थे इसके प्रेसिडेंट आईएनसी के। जो इंडियन नेशनल कांग्रेस को लीड करा था वो करा था किसने, लाला लाजपत राय। किसने? लाला लाजपत राय ने करा था। किसको? इंडियन नेशनल कांग्रेस को लीड करा था। दूसरी इसमें जो मुस्लिम लीग थी मेरे भाई, क्या था? मुस्लिम लीग थी। ये पूरा लखनऊ पैक्ट समझ लो, और सवाल क्या है वो तो मैंने बता दिया। मुस्लिम लीग को मोहम्मद अली जिन्ना ने, किसने? मोहम्मद अली जिन्ना ने क्या करा था? लीड करा था। मोहम्मद अली जिन्ना ने किसको? मुस्लिम लीग को लीड करा था। अच्छा, जब ये लखनऊ पैक्ट हुआ था तो इसे भाईचारे का बहुत बड़ा क्या माना गया था, एक सिंबल माना गया था कि भाईचारे का बहुत बड़ा सिंबल है। तो इसको ना एक सवाल एसएससी ने ही पूछा था आपके पेपर में कि मोहम्मद अली जिन्ना को क्या क्या संज्ञा दी गई थी, तो इसे संज्ञा दी गई थी कि ब्रदरहुड, Brotherhood, brotherhood of two community, ये बहुत बार सव, सवाल आया है कि ब्रदरहुड ऑफ टू कम्युनिटी की संज्ञा किसे दी गई थी, तो वो दी गई थी मोहम्मद अली जिन्ना को। और दी किसने थी, तो हमारी जो नाइट नाइट एंगल जिसको कहते हैं सरोजनी नायडू। किसने भैया? सरोजनी नायडू ने दी थी। आपके सवाल दो तीन है जो लखनऊ पैक्ट से आते हैं कि लखनऊ पैक्ट लखनऊ में हुआ था 1916 के अंदर हुआ था, और जो मुस्लिम लीग आईएनसी के बीच में, और जो इंडियन नेशनल कांग्रेस के प्रेसिडेंट अंबिका चंद मजूमदार थे और मुस्लिम लीग को लीड कर रहे थे मोहम्मद अली जिन्ना, जिन्हें ब्रदरहुड का सिंबल बताया था सरोजनी नायडू ने। ठीक है मेरे भाई। सर बोर्ड वाली पीडीएफ डाला, नोट्स बना लेंगे सर, स्टार्ट नहीं होगा भी वैसे रहे थे। आ जाओ चलो, है ना। हाँ ये बोर्ड वाली पीडीएफ डाल देंगे, और जो आगे olympic के सवाल है ना यार, आप जुड़ोगे मजा आ जाएगा आपको अलग लेवल पे, है ना, जब olympic के सवाल देखोगे। ठीक है भाई, चलो चलें आगे। अगला सवाल है हमारा, according to which article of Indian constitution the population census of union subject, है ना। देखो इसमें सवाल में ही आंसर, एक सवाल और एक आंसर दोनों है, है ना, वो बताएंगे। देखो अकॉर्डिंग टू विच आर्टिकल, कौन से संविधान के किस अनुच्छेद में, है ना, किसको पॉपुलेशन को यूनियन का पार्ट बताया गया है। तो जल्दी बताएंगे क्या आंसर होगा सारे भाई। चलो मैं बता देता हूं इसका आंसर। सारे आर्टिकल हम लाइन टू लाइन देखेंगे सारे आर्टिकल। देखो एक ये हमें दिया हुआ है आर्टिकल कितना, 79। आर्टिकल 80 भी देख लेते हैं, बड़े आसान है ये हमारे। और आर्टिकल 81 भी देख लेते हैं। क्या आर्टिकल 81, ये ये तीनों के तीनों ना मेरे भाई ये इंपॉर्टेंट हैं, आपके पेपर में काफी बार आए हुए हैं, तो हम सारों को लेके चलेंगे। ये क्या है हमारा 79 कहता है पार्लियामेंट को, किसको, पार्लियामेंट को, जिसके अंदर अभी कोई घुस गया था, है ना, सिक्योरिटी ब्रीच हुआ था, तो उसमें उसी पार्लियामेंट को, पार्लियामेंट आती है किसमें, 79 के अंदर। ठीक है, 80 के अंदर क्या आती है, राज्यसभा। क्या आती है भैया, राज्यसभा। राज्यसभा आती है आपकी किसमें, आर्टिकल 80 के बीच में। और 81 में आती है लोकसभा। क्या आती है मेरे भाई, लोकसभा। लोकसभा आती है हमारी 81 के अंदर। जर्नलिस्ट की एक ट्रिक बन जाती है, आप कुछ भी मान लो, जैसे पीआरएल है ना, ऐसे भी मान लेते हैं, या इसको ना बहुत से हिंदी में याद कर लेते हैं, जैसे संसद, जैसे संसद, तो इसको ना ऐसे लोगों ने ये वाली ट्रिक बना रखी है कि सरला सरला 79, 80, 81 ये संसद हो जाती है, राज्यसभा, और ये हो जाती है हमारी लोकसभा। ये इस, इसकी ट्रिक भी बना रखी है, इसको याद कर लेना जब भी आए तो। सबसे पहले पार्लियामेंट, पार्लियामेंट बना किस किस चीज को लेके, तो एक तो इसमें प्रेसिडेंट होते हैं और एक इसमें लोकसभा होती है और एक राज्यसभा होती है। तो याद रखना पार्लियामेंट के तीन ही पार्ट हैं, एक लोकसभा, राज्यसभा और हमारे प्रेसिडेंट। अगर प्राइम मिनिस्टर वहां दे रखा है तो वो ऑप्शन में नहीं होता। सवाल यही बन के आता है आपके पेपर में कि निम्नलिखित में से या which of the following is not a part of parliament, तो आप जनरली कुछ और आंसर लगाते हैं, जबकि पार्लियामेंट के तीन ही पार्ट होते हैं, एक प्रेसिडेंट, लोकसभा और राज्यसभा। चलें भाई, आर्टिकल 79 का हमारा हो गया। आर्टिकल 154 ये हमारा प्रोविजन देता है गवर्नर के लिए। किसके लिए? गवर्नर के लिए, राज्यपाल जिसको हम कह देते हैं, राज्यपाल के लिए प्रोविजन क्या देता है हमारा आर्टिकल 154। आर्टिकल 280 इतना इंपॉर्टेंट है और करीबन 10 बार इससे सवाल आ रखे हैं। क्या रखे हैं कि भाई फाइनेंस कमीशन है ना, फाइनेंस कमीशन, फाइनेंस कमीशन किस आर्टिकल के अंदर दिया गया है, तो वो है हमारा आर्टिकल 280। अच्छा, तो हमारा आंसर एक ही बचा जिसमें लिस्ट डिवाइड कर रखी है आर्टिकल 246, जो यूनियन लिस्ट की बात करता है और पॉपुलेशन का सेंसस जो होता है वो यूनियन लिस्ट के अंदर ही आता है। एक चीज और ऐड कर दूं मैं इसमें, अगर ये चीज चली रही है तो मेरे भाई चलो एक चीज और ऐड कर देता हूं, है ना, चलो देख लो वो भी आप देखो। पॉपुलेशन सेंसस, पॉपुलेशन सेंसस की बात कर लेते हैं, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है मेरे भाई। जो सबसे पहले फर्स्ट टाइम हुई थी भारत के अंदर, सवाल इससे भी आया है कि फर्स्ट टाइम कब हुई थी, दिख तो रहा है ना मेरे भाई सभी भाइयों को। तो फर्स्ट टाइम हुई थी ये 1881 के अंदर। कब हुई थी? फर्स्ट टाइम हुई थी 1881 के, के समय। और 2011 में जो हुई थी 15वीं हुई थी। कौन सी हुई थी मेरे भाई? 15वीं हुई थी। हर 10 साल पे होती है। क्या भाई? हर 10 साल के अंदर क्या होती है हमारी सेंसस होती है। हर 10 साल पे क्या होती है? सेंसस होती है। इस बार क्योंकि कोविड आ गया था इस वजह से सेंसस नहीं हो रही। जो 2011 की इसका मोटो पूछा था कि भाई इसका मोटो क्या था, तो इसका मोटो था our population our culture is our population. क्या भैया? अवर पॉपुलेशन, ये था इसका मोटो। आ गया भैया सभी को समझ में? अगर कुछ छूट गया है तो एक बार बता दो कि भाई हाँ ये चीज हमसे छूट गई है। सारी चीज आशा करता हूं आपको समझ में आ गई होगी। चलें बढ़ जाएं।
चलो, our census is our future, है ना, ये भी है, ये भी मान सकते हो। और अवर सेंसस अवर फ्यूचर, क्या भैया, अवर सेंसस अवर फ्यूचर, ये दोनों ही तरह से पूछा गया है, तो दोनों ही तरह के इसके क्या आ जाते हैं, इसकी थीम पूछ लेते हैं कि 2011 की थीम क्या थी। चलो भाई आगे बढ़ जाते हैं। और कौन सी थी मैंने बता दी, पंद्रहवीं थी 2011 की, बहुत बार पूछा है, सेंसस से सवाल तो बनते ही हैं एसएससी के अंदर। क्वेश्चन तीसरा आ जाता है मेरे भाई, तीसरे का सवाल का आंसर देंगे सभी। Which of the following is a style of temple architecture popular in northern India? जो हमारे नॉर्दर्न इंडिया वाला पार्ट है उसमें कौन सा पॉपुलर है? चलो हाँ जी sir, yes sir, thank you मेरे भाई, थैंक यू। द्रविड़, मंडप, नागरा और विमाना, देखो ये तो हैं इनके पार्ट होते हैं। क्या होते हैं पार्ट? जो हमारे नॉर्थ इंडियन में नैसे नागरा है ना, नैसे नॉर्थ इंडिया, जैसे द्रविड़, द्रविड़ आप पढ़ते हो है ना, जर्नल वैसे भी समझ में आता है। द्रविड़ आप कहाँ देखते हो, जो साउथ का रीजन है उसको द्रविड़ बोलते हैं। तो एक और होती है भैया वैसर, वैसर पद्धति भी होती है, है ना। तो इसका सवाल, ये वैसर क्यों बता रहा हूं मैं आपको, देखो ये तो है ही, एक होती है वैसर, वैसर पद्धति होती है मंदिरों की, एक आर्किटेक्चर स्टाइल होती है। तो एक मंदिर है विरूपाक्ष का मंदिर, क्या भैया विरूपाक्ष का मंदिर है एक, ये जो बना हुआ है ना मेरे भाई, ये वैसर प्रणाली में बना हुआ है। जबकि हमारे नागरा में जितने भी नॉर्थ इंडिया के मंदिर हैं सारे नागरा में, और द्रविड़ में जितने भी साउथ इंडिया के अंदर मंदिर हैं वो द्रविड़ में है। पर आप याद रखना विरूपाक्ष को आप समझ लेते हो कि ये द्रविड़ फॉर्म में बना होगा, पर ये कैसा बना होता है, वैसर पद्धति में बना होता है। कैसा, वैसर स्टाइल के अंदर बना है विरूपाक्ष का मंदिर। अच्छा एक और आती है इसमें एलोरा, तो एलोरा की केव है ना, तो उसमें एक एलोरा का मंदिर भी है, है ना, जिसे क्या कहते हैं हम, कैलाशनाथ मंदिर। क्या, कैलाशनाथ मंदिर। ये वाला सवाल भी बहुत बार पूछा है, कैलाशनाथ मंदिर, कि भाई कैलाशनाथ मंदिर जो है वो किस टेम्पल पद्धति में या टेम्पल स्टाइल में, आर्किटेक्चर स्टाइल में बना है, तो ये ये भी बना है किसमें, वैसर के अंदर। बाकी अगर आपको नॉर्थ इंडिया में दिख जाए मंदिर, नॉर्थ इंडिया का दिख जाए तो नागरा, और साउथ का दिख जाए तो द्रविड़। ठीक है मेरे भाई, ये इनके पार्ट हैं। जैसे गोपुरम पूछता है कि गोपुरम किसका पार्ट है, द्रविड़ स्टाइल का, नागरा स्टाइल का, तो आप मुझे बताओ किसका होगा। हिंदी में सर पीडीएफ, या जो olympic वाले सवाल है ना, जब आगे बढ़ेंगे तो olympic वाले में हिंदी में भी लेके आया हूं आपके लिए। चलो फोर्थ सवाल है, फोर्थ क्वेश्चन, फोर्थ क्वेश्चन, एक मिनट देना मेरे भाई, है ना।
Which of the following is a shifting cultivation known as Bringa. देखो बिल्कुल एकदम आपके गुगली मार दी ना कि आ जाओ इंजीनियरों, देखते हैं कि आप कहां तक झेलोगे। तो बिल्कुल गुगली मार दी, ब्रिंगा आपको पता ही नहीं है। एक्चुअली शिफ्टिंग कल्टीवेशन क्या होता है मैं आपको एक ब्रीफ बता देता हूं। जैसे बहुत सी नोमैडिक कम्युनिटी होती है ना कि जो जंगलों में निवास करते हैं, होता क्या है, जैसे इन्होंने देखा कि यहाँ पे उपजाऊ जमीन है, उस जमीन को बोएंगे और उसको बोने के बाद जो फसल उगती है उसको काट लेते हैं, उसको काटने के बाद उस जमीन को ऐसे ही छोड़ देते हैं और फिर दूसरी जगह जमीन बो लेते हैं, या कोई फसल बोते हैं उसको भी ऐसे ही छोड़ के दूसरी जगह चले जाते हैं। तो ये शिफ्ट करते रहते हैं, शिफ्टिंग कल्टीवेशन का पार्ट होता है। तो ब्रिंगा पूछा है कहाँ पे कहा जाता है, कहाँ कहा जाता है मेरे भाई? उड़ीसा के अंदर क्या कहा जाता है शिफ्टिंग कल्टीवेशन को? ब्रिंगा कहा जाता है। चले भाई इंग्लिश में, भाई हिंदी इंग्लिश दोनों में ही लेके चल रहा हूं मैं, दोनों में ही लेके चल रहा हूं। चले भाई चलो आ जाओ, एक बार सारे बता देंगे भाई कैसी लग रही है आपको क्लास सारे। चलो चल लेते हैं आगे। पांचवा सवाल, which of the provision India was Bardoli Satyagraha launch. बहुत बार आया है और सबसे बड़ी बात है कि आपको इसका ईयर पता हो जाना चाहिए। हिंदी हो गए आपकी, है ना। चलिए आपको ना इसका ईयर पता होना चाहिए, क्योंकि आपके इन्होंने बारदोली पूछ लिया किससे रिलेटेड था, सरदार वल्लभ भाई पटेल से, कहाँ पे हुआ था, वो सवाल आ गया। अब अगली बार पूछेगा वो इसका ईयर पूछेगा, ईयर पूछेगा तो वहां पे फिर आप कंफ्यूज हो गए, यार सारा सवाल तो हमने पढ़े थे, सारे सवाल तो हमने देखे थे, ये तो देखा ही नहीं, क्या हो गया, है ना। तो कहा था भैया बारदोली सत्याग्रह हुआ था गुजरात में, वहीं पे ना सरदार वल्लभ भाई पटेल को, किसको, सरदार वल्लभ भाई पटेल को, पटेल को कौन सी उपाधि दी थी वहां की लेडीजों ने दी थी, वहां की महिलाओं ने सरदार की उपाधि दी थी। ये बहुत कॉमन सवाल है, सभी बच्चे जानते होंगे कि सरदार की उपाधि बारदोली सत्याग्रह के बाद ही सरदार वल्लभ भाई पटेल को मिली थी, और ये हुआ था 1928 के अंदर। कहां पे? 1928 के अंदर गुजरात के अंदर ये हुआ था। चले मेरे भाई आगे चल लेते हैं, थ्योरी भी लाऊंगा भाई कुछ दिन, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन तो देखो आप, आप कुछ दिन प्रीवियस ईयर सवाल देखोगे आपको समझ में आ जाएगा कि भाई कैसे सवाल पूछते हैं। फिर मैं जब आपको थ्योरी पढ़ाऊंगा तो आपको लगेगा हाँ उन सवालों से ये सारे प्रीवियस ईयर सवाल हैं भाई 2023 के अंदर आए हुए। फिर आपको लगेगा हाँ हमारे रिलेटेड सवाल है, बिल्कुल ऐसे ही थ्योरी भी बनाई गई है। तो आपको ऑटोमेटिकली, और जो अभी olympic के एमसीक्यू कराऊंगा ना, आप देखना बिल्कुल मतलब इतने एमसीक्यू हैं आपको सवाल कहीं ना कहीं उनका देखने को मिलेगा।
Who invite the leader of majority party to form the government, है ना। कौन करता है भैया? जैसे अगर कोई केंद्र में सरकार बनी है, मेजोरिटी में उसकी सरकार बनी है कि भाई बहुत सारी सीटें, सबसे ज्यादा सीटें उसकी आई हैं, तो कौन बुलाएगा? प्रेसिडेंट बुलाएगा। कौन बुलाएगा? President. Chief justice of India, vice president, chief secretary या प्रेसिडेंट। तो सिंपल सा आंसर है भैया, प्रेसिडेंट ही कॉल करता है। और अगर ऐसे ही जैसे स्टेट के अभी इलेक्शन हुए हैं, स्टेट के अभी इलेक्शन हुए हैं, उनमें सरकार बनी है, राजस्थान में भजन लाल है, है ना, और वहां पे यादव जी एमपी के अंदर बनाए गए हैं, शिवनाथ उसके छत्तीसगढ़ के अंदर बनाए गए हैं। तो इसी तरह से स्टेट में कौन कॉल करता है? गवर्नर। कौन कॉल करता है? गवर्नर। गवर्नर का प्रोविजन मैंने अभी आपको बताया एक सौ चौवन आर्टिकल के अंदर दिया गया है। कहां पे बेटा? एक सौ चौवन आर्टिकल के अंदर। Chief justice of India CJI, CJI अभी अपने कौन चल रहे हैं? डीवाई चंद्रचूड़ चल रहे हैं। और इसका प्रोविजन किस में है? तो 140 आर्टिकल वन में किसका प्रोविजन है? चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया का प्रोविजन दिया गया है। ये भी आप नोट करना, मैं छोटी छोटी चीजें जो लेके चल रहा हूं ना, ये सारी कहीं ना कहीं आपके पेपर में आई हैं, सारी कहीं ना कहीं आपके पेपर में आई हैं, ठीक है। वाइस प्रेसिडेंट ये आपको पता ही है ना, 63 में इसका प्रोविजन दिया गया है वाइस प्रेसिडेंट का। चीफ सेक्रेटरी वो होते हैं जैसे होम मिनिस्टर के चीफ सेक्रेटरी हो गए गावा, है ना, बहुत सारे हैं। चलो भल्ला छठा हो गया। सातवां देख लेते हैं, which of the following river fall into the Arabian Sea, है ना। ये भारत का मैप है, इधर क्या ये हमारा पैसिफिक सारा इंडियन ओशियन आता है और इधर आता है हमारा अरब सागर, अरब सागर, है ना। तो अब आप बता दो आसानी से कि भाई अरब सागर में कौन सी रिवर गिरती होगी जाके। आर्टिकल 124, बिल्कुल भाई मैंने वही बताया, आर्टिकल 124 में सीजेआई का प्रोविजन है, पर कभी-कभी एसएससी बहुत स्पेसिफिक पूछ लेती है, तो 124 के वन में क्या है, चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया का वो है ना। तो इसका तो आंसर सभी को पता होगा, इसका बिल्कुल एक सौ तिरपन, इसका तो आंसर सभी को पता होगा, नर्मदा। कहाँ पे भैया नर्मदा किस कैसी है? वेस्ट फ्लोइंग रिवर है। भारत में दो तरह की रिवर बहती हैं, एक तो हमारी ईस्ट फ्लोइंग होती है, कौन सी ईस्ट फ्लोइंग होती है, और एक होती है वेस्ट फ्लोइंग। जो जितनी भी वेस्ट में जाती हैं, जितनी भी वेस्ट में जाती हैं ये सारी अरब सागर के अंदर गिरती हैं। किसमें? अरब सागर में। और जितनी भी ईस्ट में जाती हैं तो ये बे ऑफ बंगाल के अंदर गिरती हैं। कहाँ पे? बंगाल की खाड़ी के अंदर ये गिरती हैं। तो हमारी एक ही रिवर है नर्मदा, कहाँ से निकलती है? तो ये भी याद कर लो, इसका ओरिजिन, ओरिजिन उद्गम, उद्गम क्या है इसका भैया? उद्गम क्या है इसका? तो अमरकंटक। क्या है भैया? अमरकंटक की पहाड़ी से निकलती है, है ना। कहां से निकलती है? अमरकंटक की पहाड़ी से निकलती है और अरब सागर में जाके गिरती है। गोदावरी निकलती है मेरे भाई नासिक से। कहां से निकलती है? नासिक से ये निकलती है और गिरती कहां पे है? बे ऑफ बंगाल के अंदर या बंगाल की खाड़ी के अंदर ही गिर जाती है। गंगा आपको पता है गोमुख से निकलती है। कावेरी निकलती है कहां से? उद्गम स्रोत अगर हम इसका देखें तो ये ब्रह्मगिरी की पहाड़ी, किसकी मेरे भाई? ब्रह्मगिरी की पहाड़ियां हैं। और ये ब्रह्मगिरी की पहाड़ी पड़ती कहाँ पे है? तो ये पड़ती है हमारी कर्नाटक के अंदर। कहाँ पे मेरे भाई? कर्नाटक के अंदर। और ये भी कहाँ गिरती है? अरब बे ऑफ बंगाल के अंदर जाके गिरती है। नर्मदा, बहुत शानदार मेरे भाई, बहुत ही अच्छे। चलो आठवां, the number of the participant country in the first Asian game. ये मैंने बताया ना, तीन तरह के कल आपको क्वेश्चन बताए थे, ये ब्लैंक क्वेश्चन है, बताओ आप। अच्छा, इसकी इंपॉर्टेंस जरूर है, ये पूछने का कारण है, ऐसे ही नहीं पूछ लिया कोई सा भी एशियन पूछ लिया, इसके पूछने का भी एक कारण है। चलिए बताइए। देखो सबसे पहले कब हुए थे? 1951 के अंदर हुए थे एशियन गेम, है ना, एशियन कंट्री के बीच में होते हैं। सबसे पहले हुए थे 1951 के अंदर। हुए कहां पे थे? वेन्यू क्या था इनका? तो इनका वेन्यू था मेरे भाई न्यू दिल्ली। क्या था? न्यू दिल्ली। अब भारत के अंदर एशियन गेम हो रहा है और वो भी पहली बार, तो ये क्वेश्चन वहां से बन के आया है और कहीं ना कहीं अपनी जो इस क्वेश्चन की एक महत्वता है उसको दर्शा रहा है। तो कितनी कंट्री थी मेरे भाई? 11 कंट्री ने इसमें पार्टिसिपेट करा। अच्छा, इसमें एक और सवाल पूछा था एसएससी ने कि भाई इसमें टॉप कौन था, मेडल टैली में टॉप कौन था? तो मेडल टैली में टॉप था जापान। आप सवाल उठा के देखना, टीसीएस की बुक अगर आपके पास हो तो आपको ये वाला सवाल भी फर्स्ट एशियन गेम से मिलेगा। वेन्यू क्या था? न्यू दिल्ली। सबसे पहले कब हुए थे? 1951 के अंदर। और टॉप मेडल टैली में कौन था? जापान था। टोटल टीम ने कितने ने पार्टिसिपेट करा था? 11 टीम ने पार्टिसिपेट करा था। चलो मेरे भाई आगे बढ़ लेते हैं। नोवा, as per the amendment of article, यार ये मैंने कल पढ़ाया था आपको, आपके एकदम क्लिक हो जाना चाहिए। ये तभी मैं आपके रिवीजन के लिए सवाल लेके आया हूं। जैसे ही आपको आर्टिकल 51 दिखे, 51 ए दिखे, तो आपको सीधे स्वर्ण सिंह कमेटी 1976 के अंदर बना, जब बना, जब ऐड हुई थी तब 10 फंडामेंटल ड्यूटीज थी, एक ऐड 2002 के अंदर 86 अमेंडमेंट के थ्रू हुई थी, और वो अमेंडमेंट के था जो 11वां नंबर आता है के का, और 6 से 14 साल के बच्चों के लिए एजुकेशन प्रोवाइड करना एक पेरेंट्स की फंडामेंटल ड्यूटी है। सीधा आपको ये क्लिक हो जाना चाहिए, जैसे ही मैंने कल बोला था वैसे ही कि भाई कौन कौन सा इसके अंदर आता है, तो हमारा फोर्थ ऑप्शन बिल्कुल सही है।
दसवां सवाल, which of the following is a dynamic function of money. Function of money economics का पार्ट है, और मैं ये मनी वाला कॉन्सेप्ट ना आपको कल या परसों की क्लास में करा दूंगा। अगर एक भी सवाल उससे छूट जाए, जैसे आप अभी olympic की क्लास देखोगे ना मेरे भाई, तो इतना मजा आ जाएगा, कहते हैं ना स्वाद आ गया, वो वाली क्लास है। बहुत बहुत सवाल है उसके अंदर, आप करते करते रिवाइज कर जाओगे सारे सवालों को, और क्या होगे olympic से आप कुछ भी पूछ ले भाई, मैं तो करके आऊंगा। Basic of credit and liquidity है ना, लिक्विडिटी मानते हैं हम, डायनामिक फंक्शन क्या है, क्रेडिट ही होता है, और लिक्विडिटी, लिक्विडिटी मतलब होती है जो कैश का फ्लो होता है ना, वो क्या होता है हमारे लिक्विडिटी होती है। Standard of deferred payment, standard of deferred payment तो उसका डायनामिक फंक्शन है ही नहीं। Measurement of value, medium of exchange, medium of exchange तो बहुत सारी चीजें होती है, गोल्ड भी होता है, सिल्वर भी होता है ना, तो ये एक्सचेंज का मीडियम ऑफ एक्सचेंज तो नहीं है, ये क्रेडिट और लिक्विडिटी को बरकरार रखता है। चार आंसर जो भी दे रहा है ना भाई, सुपर तैयारी आपकी, सीपीडी डब्ल्यूडी <laughs> लेने वाले हो यार, आप लेने वाले हो। Which of the following is a capital good industry. देखो यार इतने अच्छे सवाल इकोनॉमिक्स के पूछे हैं, यूपीएससी में भी ये सवाल नहीं पूछे जाते। बहुत बेसिक कॉन्सेप्ट है इकोनॉमिक्स का, तो आपको भी पता है, बहुत ही बेसिक कॉन्सेप्ट है। ऑप्सी करा दो, मजा आ रहा, मजा आ जाएगा, इससे ही करा दो, मजा ऐसे ही करा रहा हूं मैं भाई, है ना, ऐसे ही करा रहा हूं। Manufacture of die, manufacture of plants and machinery, manufacture of tool, manufacture of television. तो अगर आप देखोगे कैपिटल गुड्स है ना, अगर आपको ऑप्शन को पढ़ना सीखो मेरे भाई, एक कॉमन अंडरस्टैंडिंग बनाना जिस दिन आप सीख गए ना, मैं कह रहा हूँ जीएस तो बहुत आसान लगने लगेगी। देखो ये डाई क्या है, एंड प्रोडक्ट होता है। क्या होता है मेरे भाई, एंड प्रोडक्ट होता है, आप इसको यूज करते हो। टूल्स क्या है, ये भी एंड प्रोडक्ट होता है, ये भी क्या होता है, एंड प्रोडक्ट होता है, आप इसको यूज करते हो। टेलीविजन क्या है भैया, ये भी एक एंड प्रोडक्ट होता है, आप इसको यूज करते हो। और ये सब कैपिटल गुड्स की इंडस्ट्री के अंदर ही आते हैं, जबकि ये क्या है, इंटरमीडिएटरी चीजें हैं, मशीनरी और ये क्या है मेरे भाई, इंटरमीडिएटरी है, तो ये क्या है, कैपिटल इंडस्ट्री के अंदर आता है। किसके अंदर, capital industry. Which of the following is a capital good industry, तो plant and manufacturing, capital goods industry मतलब जो गुड्स आपके पास पहुंचती हैं उसकी इंडस्ट्री जो होती है वो किससे चलती है, प्लांट और मशीनरी से, और यही हमारा सही ऑप्शन। चले मेरे भाई, चलिए अगला देख लेते हैं। ये सारा कराऊंगा मैं आपको कि M1 M2 कौन सी ज्यादा लिक्विडिटी होती है, किस में कम होती है, ये सारी चीजें हम लेके चलेंगे। चलो।
The interspecies interaction that has a favorable influence on the participating species as per capita reproduction और ए सर्वाइवलिटी is called, है ना, कि भाई जैसे एक दूसरे को पसंद है, तुझे ये पसंद है इस चीज से सर्वाइव कर जाएगा, मुझे ये चीज पसंद है मैं इस चीज से सर्वाइव कर जाऊंगा, तो ये आपस में म्यूचुअलिज्म होता है। क्या म्यूचुअलिज्म? पैरासाइटिज्म होता है, जैसे कुछ ना बच्चों को कह देते हैं कि पैरासाइट है, माँ बाप का खून पी रहे हैं, है ना, तो जो दूसरों पे निर्भर होता है उसको क्या कहते हैं, पैरासिटिज्म कहते हैं। एडेप्टेशन, किसी चीज में एडेप्ट हो जाना, है ना। बहुत से रेगिस्तान के जैसे जानवर होते हैं, जो बर्ड्स होती हैं वो इधर नॉर्थ इंडिया के अंदर आती हैं, तो उसमें क्या है वो एडेप्टेशन करते, एडेप्टेशन नहीं कर पाते तो इसीलिए आते हैं। और कुछ स्पीसीज ऐसे होते हैं जो जो ज़्यादा गर्मी पड़ती है तो वहीं अपने आप को एडेप्ट कर लेते हैं, वो एडेप्टेशन होता है। सिम्बायोसिस रिलेशनशिप होता है एक दूसरे का सिम्बायोसिस, सिम्बायोसिस में और म्यूचुअलिज्म में दोनों में बड़ा मार्जिन सा कहते हैं ना, बहुत छोटा सा डिफरेंस आता है, बहुत छोटा सा डिफरेंस आता है सिम्बायोसिस और म्यूचुअलिज्म, क्योंकि म्यूचुअलिज्म में भी क्या है, म्यूचुअलिज्म में एक दूसरे से शेयरिंग करी जाती है कि भाई तुझे कुछ चाहिए मुझे कुछ चाहिए, ऐसी सिम्बायोसिस में होता है, पर ये नेगेटिव में होता है। किसमें? नेगेटिव में। इसे म्यूचुअलिज्म को हम पॉजिटिव में देखते हैं, सिम्बायोसिस को हम देखते हैं नेगेटिव मैनर में। ठीक है सर, हिंदी में भाई, हिंदी में भी अगली पीडीएफ तो देखो, आप वेट करो बस, आ, सात सवाल का हिंदी वाली पीडीएफ भी आ जाए। The parliamentary election, president, vice president election of the office of election commission come under the which list of constitution? तो ऑब्वियस सी बात है यूनियन लिस्ट की बात कर रहा है, और 246 आर्टिकल अभी मैं आपको बता के चला हूं जिसके अंदर ये आता है। चलो मेरे भाई आगे चल लेते हैं। चिल्का लेक, और भाई ये क्या सवाल बना दिया एसएससी ने, है ना। उड़ीसा के अंदर पता है, उसे भी पता है कि इन सारे बच्चों को उड़ीसा के अंदर पता है कि ये लोग उड़ीसा के अंदर है। अब आप ये बता दो कौन कौन से रीजन में पड़ती है, है ना। दे दिया ना भाई झटका। ये होते हैं सवाल एसएससी के जिनको कहा जाता है कि भाई ये तो बहुत हार्ड सवाल हो गए। करंट अफेयर तो लाऊंगा मैं, Saturday Sunday current affair top 50 question करा करूंगा। तो भैया ये तो पूरी खुर्दा और गंजम डिस्ट्रिक्ट में क्या पड़ती है, चिल्का लेक पड़ती है। याद रखना भैया, याद रखना इसको, ये फिर भी आ सकता है सेम सवाल, क्योंकि जिस एसएससी भी उठाती है, जब डेटा उठाती है ना, तो वो ये चीज देखती है कि किस में सबसे ज्यादा गलत हुए हैं। और अगर जो ज्यादा गलत, आप सवाल देखना जो रिपीट सवाल होते हैं, जो ज्यादा गलत हो रहा उसको ऐसी शिफ्ट में डालती है जहां कहीं ना कहीं मैथ इजी दे रही होगी या कुछ और चीज इजी दे रखा होगा, वहां पे इस सवाल को डाल के हार्ड बना देते हैं, है ना। ये एसएससी इस तरह से खेलती है। देखो ए आंसर दे रहे हैं, नहीं भाई इसका 3 आंसर है।
Which of the following pair of the coast and the state in which is located is incorrect. Incorrect पूछा है कि आपको कौन सा है। ज्योग्राफी का भी पूरा सेशन मैं लेके आऊंगा कि कौन सा कोस्ट किधर पड़ता है। अगर हम बात करें कठिवाड़ कोस्ट की तो ये तो गुजरात में ही पड़ता है, ये सारा जो है कठिवाड़ कोस्ट ही कहते हैं। गोवन कोस्ट कर्नाटक, कर्नाटक के अंदर कर्नाटक से शुरू होकर ही गोवन कोस्ट यहाँ तक आता है, क्योंकि अगर हम बात करें ये कर्नाटक हो गया, ये गोवा हो गया और नीचे आ जाता है केरला, तो एक गोवन कोस्ट को ये कर्नाटक कोस्ट भी कहा देते हैं। क्या कह देते हैं? कर्नाटक कोस्ट भी कह देते हैं। कोंकण कोस्ट महाराष्ट्र, अब कोंकण कोस्ट की बात कर रहे हैं तो महाराष्ट्र हमारा कहाँ है? महाराष्ट्र हमारा ऊपर आता है। कोंकण कोस्ट हमारा केरल के पास होता है। क्या? कोंकण कोस्ट होता है। क्या होता है भैया? Konkan coast. Malabar coast Tamil Nadu. Malabar कहाँ पे होता है? मालाबार होता है केरला के पास। केरला कोस्ट को क्या कहते हैं? मालाबार। क्या कहते हैं? मालाबार कोस्ट। तो हमारा ऑप्शन तो यही गलत हो गया, इनकरेक्ट पूछा है। कोंकण कोस्ट ये महाराष्ट्र के पास मैंने आपको बताया, तो ये क्या हो जाता है? कोंकण कोस्ट यहाँ पे हो जाता है। मेरी पहली ज्योग्राफी की क्लास पढ़ी है दूसरे वाले चैनल पे, देखना, बड़े शानदार तरीके से मैंने बताया। तीन कौन बता रहा है मेरे भाई? तीन कहाँ से लग रहा है? कोंकण कोस्ट महाराष्ट्र कोस्ट को ही कह देते हैं, ऊपर से कोंकण आता है, काठियावाड़, कोंकण, देन मालाबार, है ना, ये सारे कोस्ट होते हैं। चलें, चलो फोर्थ ऑप्शन है इसका गलत। सोलवा, which of the following is not a commodity of money. Money की कमोडिटी कौन सी नहीं है? देखो मनी, और ये एक ही शिफ्ट के अंदर आए हुए सारे सवाल हैं मेरे भाई, ये सारे सवाल एक ही शिफ्ट के अंदर आए हैं मनी से, और देख लो कितने अच्छे लेवल के सवाल हैं। गोल्ड, कॉपर, सिल्वर या अनटेंसिल। अनटेंसिल मतलब बर्तन जो होते हैं ना घर के बर्तन, तो ये तो हमारी कमोडिटी में नहीं आता, इसको भी हम मीडियम ऑफ एक्सचेंज के रूप में यूज कर सकते हैं, सिल्वर को भी और कॉपर को भी यूज करते हैं। तो फोर्थ है हमारा आंसर। चले मेरे भाई, चलो ए आंसर कौन दे रहे हैं? ए नहीं भाई, ए आंसर नहीं होगा। सत्रहवा, When was the Indian Association founded? अब ये मैंने ना कल बताई थी आपको कि कांग्रेस की किस तरह से स्थापना हुई थी। जब मैं ये बता रहा था ना तो मैंने आपको इंडियन एसोसिएशन भी बताया था। अब जो उसने इंडियन लीग पूछा था वो 9 तारीख की शिफ्ट में पूछा था, और ये भी कितने 11 तारीख की शिफ्ट है जो 2023 के अंदर आपका पेपर हुआ है ना, ग्यारह ग्यारह दस की शिफ्ट है जिसमें ये पूछा गया है। एक में पूछ लिया इंडियन लीग, दूसरे में पूछ लिया इंडियन एसोसिएशन, तीसरे में कांग्रेस पूछता है, वो तो सभी को पता होता है, है ना, वो तो सभी को पता होता है। तो भैया मैंने कल आपको बताया था 1876, 1875 में क्या हुआ था, इंडियन लीग। क्या बताया था? इंडियन लीग किसने बनाई थी? मैं फिर आपको रिवाइज करा दूं, शिशिर कुमार घोष ने। किसने? शिशिर कुमार घोष ने।
शिशिर कुमार घोष ने इंडियन लीग को फाउंड करा था। उससे पहले भी ये 1928 के अंदर कहाँ बनी थी? लंदन के अंदर बनी थी, मैंने कल ही बताई थी। और इन दोनों को मिलके क्या बनी थी? इंडियन नेशनल कांग्रेस 1885 के अंदर। कल भी रिवाइज कराया था, आज फिर से रिवाइज करा देता हूं। सेम शिफ्ट के सवाल है। 1875 वाले भाई वो इंडियन लीग की बात कर रहे हैं ना। एक इंडियन लीग थी जो 1875 में शिशिर कुमार घोष ने बनाई थी। एक इंडियन एसोसिएशन थी, इंडियन एसोसिएशन 1876 के अंदर बनी थी, है ना। और ये दोनों मिलके एक साथ मिलके इंडियन नेशनल कांग्रेस के रूप में 1885 के अंदर फॉर्म हो गई। चलें, ओके ठीक है भाई। व्हाट इज पेट्रोलॉजी? सीधा है, है ना। साइंस ऑफ मेटल्स को क्या कहते हैं? मेटलर्जी, मेटलर्जी कह देते हैं। और साइंस ऑफ पेट्रो, पेट्रो मतलब रॉक, साइंस ऑफ रॉक्स को क्या कह देते हैं हम? पेट्रोलॉजी, है ना। जैसे माइकोलॉजी, फाइकोलॉजी, है ना। तो ये सारे कॉन्सेप्ट हैं, सारी चीजें डिटेल में ही करने वाले हैं। आज आपको मैं ना सवाल दिखा रहा हूं और फिर आप उस हिसाब से ना मेरे olympic वाले सवाल देखना, है ना, और उनको करना और उनकी जो एक्सप्लेनेशन है वो देखना, उसके बाद आपको समझ में आ जाएगा भाई चीज क्या चल रही है यहाँ पे। कैरा सत्याग्रह, देखो बिल्कुल बाउंसर सवाल है और इसका आंसर ना आसानी से आप वो सोच ही नहीं सकते जो होगा, जो होगा वो आप सोच भी नहीं सकते। Who is the leader of Khera Satyagraha that was launch against the government, है ना। बताइए क्या आंसर होगा? आंसर शुभम भाई दे रहे हैं ए, ए दे रहे हैं, बी दे रहे हैं। हाँ, जो तीन आंसर दे रहा है ना महात्मा गांधी, वो बिल्कुल सही है। इसको याद कर लेना कैरा सत्याग्रह को कि ये किसके द्वारा स्टार्ट किया गया था गवर्नमेंट के अगेंस्ट, महात्मा गांधी के द्वारा। Darshana Jhaveri and Devjani Chaliya are the best known for the contribution which of the following style of Indian dance, है ना। मैं ये क्वेश्चन आपके लिए होमवर्क देता हूं, मैंने कल भी दिया था, ये भी आपके लिए होमवर्क दे रहा हूं। मैं ये बता देता हूं ये कहां कहां के क्लासिकल डांस है। उत्तर प्रदेश का कथक है, भरतनाट्यम हमारा तमिलनाडु का है, याद कर लेना, ये भी आसान होते हैं यार, बहुत आसान है। कुचिपुड़ी केरला, केरला के से केरला के से कुचिपुड़ी। एक और आता है यहाँ पे मोहिनी अट्टम, क्या मोहिनी अट्टम, अट्टम डांस कहाँ का है? ये भी केरल के ही दोनों है। मैं मणिपुरी मणिपुर का है, ये तो आपको पता ही है, नाम से ही समझ में आ रहा है कि ये मणिपुर का होगा। अब आप आंसर बताओगे, अगर आप एक बार इनको सर्च कर लोगे ना मेरे भाई, देखो मैं ये सवाल क्यों दे के जा रहा हूं, अगर आप इनको सर्च कर लोगे ना दर्शना जावेरी देवजानी चलिया, तो एक बार अगर आपने सर्च करा ना देन आपके कॉन्शियस माइंड में पहुंच जाएगा और आपको फिर अगली बार जब आएगा ना तो आप आंसर दे दोगे इसका। जावेरी ब्रदर्स आपने देखे होंगे, जावेरी ब्रदर्स अभी भी हैं, तो उसी से आपको समझ में आ जाएगा, है ना।
अच्छा, ये हमारे स्टार्ट होते हैं olympic के सवाल। अब हिंदी इंग्लिश दोनों में है ना, हिंदी इंग्लिश दोनों में है, ठीक है मेरे भाई। अब कोई समस्या वाली विषय हो तो बताना, बस इनको लगाते चलो, मैं मेरे साथ इनको लगाते चलो और इनकी एक्सप्लेनेशन भी साथ में लाए। सारा स्टैटिक्स का पार्ट है, है ना, तो इसमें बहादुरी तो किसी को दिखानी नहीं है कि भाई कौन क्या कैसे, ठीक है। सारा मैं लिख के लाया हूँ, सारा मतलब इस पीपीटी में लाया हूँ और इस पीपीटी में ही आपको दूंगा और उसके आप पीडीएफ भी एक बार पढ़ लोगे, olympic कभी गलती नहीं कर सकते, ठीक है। चलो, where was the first Olympic game held? पहले olympic कहाँ पे हुए थे? मैंने पहले ही बताया था, एथेंस के अंदर हुए थे। कहाँ पे? अठारह सौ छियानवे के अंदर एथेंस के अंदर हुए थे। अब देखो इसकी एक्सप्लेनेशन देखो, हिंदी और इंग्लिश दोनों में है मेरे भाई, देख लेना। Venue of the first modern Olympic Athens Greece के अंदर, first modern Olympic held in अठारह सौ छियानवे, ठीक है। पहला सवाल। दूसरा देख लेते हैं। दूसरा सवाल है, olympic खेलों के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य नहीं है? क्या पूछा है मेरा? सत्य नहीं है। अब olympic के सवाल देखना, इन्हीं से आपको सारे कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएंगे। जो कल पूछा था ना उन्नीस सौ अड़तालीस वाला, सब कुछ यहीं से कवर हो जाएगा, है ना। पहला olympic खेल अठारह सौ छियानवे में आयोजित किया। प्रथम olympic खेल में ग्रीस में आयोजित किए गए, इसमें तेरह देशों ने भाग लिया। पहला olympic खेलों में, प्रथम olympic खेलों में भारत का दसवां स्थान था। क्या आंसर दोगे आपका? डी। बहुत बढ़िया योगेश मेरे भाई, बहुत अच्छा। देखो भारत ने तो पहले olympic में क्या भाग ही नहीं लिया था। भारत ने जो उन्नीस सौ के अंदर हुए थे, ये सवाल बनता है आपके एग्जाम में कि सबसे पहले भारत ने किस olympic में भाग लिया था, तो उन्नीस सौ के अंदर जो olympic हुए थे उसके अंदर क्या भारत ने भाग लिया था, ठीक है। अब इसकी एक्सप्लेनेशन देख लो। क्या वर्ष हुआ था? अठारह सौ छियानवे में, तारीख थी चौदह से पंद्रह, पर कुछ भी पूछ ले सब बता दोगे। स्थान था एथेंस ग्रीस, भाग लेने वाले देश थे तेरह। खिलाड़ी भी पूछ लेता है कि पहले olympic में कितने खिलाड़ियों ने भाग लिया, तो खिलाड़ी थे तीन सौ ग्यारह। खेल की प्रतियोगिताएं कितनी थी, तो बयालीस टाइप के खेल थे। भारत की स्थिति थी कि भारत ने भाग नहीं लिया। खुद बनाई है ये नोट्स, और एक बार अगर इनको निकल गए तो आपके सारे सवाल क्लियर हो जाएंगे। ऐसे ही रिलेट है। In which of the Olympic Indian hockey team gold medal जीता था? किस olympic ने भारत ने गोल्ड मेडल जीता था, आप बताएंगे। वैसे तो जीता था दो, दो तीन में जीता था, अब आप बताओ इनमें से कौन से में जीता था। अब इसकी एक्सप्लेनेशन देख लोगे। भारत ने अठारह सौ अट्ठाईस में जब कौन था, एम्स्टर्डम नीदरलैंड के अंदर, जो भाग लिया था उसमें क्या है, भारत ने गोल्ड जीता था सबसे पहले। एम्स्टर्डम में हुए थे 1928 के, नीदरलैंड में पड़ता है। भारतीय हॉकी ने सबसे पहले गोल्ड जीता था। भाग लेने वाले देश अगर पूछ ले 46 थे, खिलाड़ी तो ये नहीं पूछेगा, बहुत ज्यादा है, खेल प्रतियोगिता बढ़ती चलेगी। भारत का स्थान क्या था, तो एक स्वर्ण पदक इंच हॉकी में, है ना। क्या हॉकी के अंदर भारत को एक स्वर्ण पदक मिला था। ये तरीका मस्त है, बिल्कुल मेरे भाई ये तरीका मस्त है, सारी चीजें आपको मिल जाएंगी। अब olympic में फाइव रिंग क्या रिप्रेजेंट करती है, फाइव ओशन, कॉन्टिनेंट, प्लेनेट या फिर गोड्स, है ना। तो पांच महाद्वीप को क्या करती हैं, रिप्रेजेंट करती हैं। olympic के पांच छल्ले देखते हो ना, उनके कलर भी हैं, उन पे भी सवाल है, तो ये कॉन्टिनेंट को रिप्रेजेंट करती हैं। अब ये सारा उसके अंदर दिया है कि फाइव कॉन्टिनेंट को वो रिप्रेजेंट करती हैं। पहला कलर ऑफ रिंग कॉन्टिनेंट को रिप्रेजेंट, ब्लू रिंग यूरोप, है ना। यूरोप आप देखते हो ब्लू ब्लू, है ना, ब्लू है पानी, पानी वाला ठंडा पानी है और ठंडा देश है। येलो रिंग एशिया, अपने यहाँ सारे कलर कैसे होते हैं, अपने यहाँ पे ना तो भूरे होते और ना ही काले होते, हम येलोइश होते हैं, है ना। ब्लैक हमारा अफ्रीका, अफ्रीका में ब्लैक मिलते हैं तो अफ्रीका। रेड अमेरिका, अमेरिका को ना, अमेरिका के पीपल्स को रेड इंडियंस भी कहा जाता है, तो वहां से आप याद रख लोगे अमेरिका। और जो हमारी हरी अंगूठी है वो किसके है भैया, ओशिनिया। ओशियन देश, ऑस्ट्रेलिया, न्यूजीलैंड, ये सारे ओशिनिया देश हैं। और इनकी क्या है, हरी अंगूठी, अंगूठी कह दिया इन्होंने रिंग्स को, है ना, रिंग्स को। ये भी भावनाओं में बह गए क्योंकि शादी का माहौल चल रहा है और कहीं ना कहीं अंगूठियों का प्रयोग जरूर है, तो ये भावनाओं में बह गए, ठीक है। चलो सवाल समझ में आया, पांच महाद्वीप क्या क्या रिप्रेजेंट करते हैं। हमारा पीला पीला कलर होता है, ब्लू है पानी पानी, ठंडा पानी है यूरोप का। और जो हमारा अमेरिका है, रेड इंडियंस कहते हैं, वो लाल होते हैं, जैसे ही उन्हें उसमें लिया धूप में लिया लाल, तो अमेरिका। ओशेनिया का हरा हो जाता है, ब्लैक अफ्रीका का है ही। याद हो गया ना, भूलोगे नहीं कभी। अगला सवाल उससे बढ़िया, olympic खेल में प्राचीन ग्रीस ग्रीक भगवान के सम्मान में, है ना, कौन से ग्रीक भगवान थे जिनके ऑनर में ये क्या olympic गेम को स्टार्ट किया गया? तो ज्यूज ही मानते हैं किसको, ज्यूज को ही मानते हैं, तो ज्यूज इसका आंसर हो जाएगा, ठीक है। ये ज्यूज, यूनानी देवता ज्यूज, आपने देखा हो 300 मूवी देखी है, उसमें ज्यूज को ही मानते थे जो यूनान का देवता होता था। आगे आ जाओ, olympic चिन्ह की पांच अंगूठियों में अलग अलग लाल, पीला, नीला और बताओ रंग पूछ लिया आपसे, देखो लाल, हरा, पीला, नीला और। अब देखो लाल बताया मैंने अमेरिका, हरा बताया मैंने ओशेनिया, पीला बताया हम पीले होते हैं एशिया, नीला बताया ब्लू है पानी पानी यूरोप, और बचा कौन सा हमारा काला। काला क्या है भैया हमारा अफ्रीका का। ब्लैक कैसा है हमारा अफ्रीका का। अच्छा लग रहा है सर, बिल्कुल ये सवाल बहुत अच्छे हैं, जल्दी जल्दी लेके चलेंगे हम।
ये सारे फिर से वही आंसर है, है ना, आपको पीडीएफ मिल जाएगी, देख लेना। अब क्या है, which of the following combination of year represent the year when Olympic game not held. जब olympic गेम नहीं हुए थे उनके ईयर पूछे हैं कि आपको बताना है कि कौन से ईयर में olympic गेम नहीं हुए थे। अब थोड़ा थोड़ी चीजें देखना कि इसमें वर्ल्ड वॉर के आसपास की जगह कौन सी है, तो अगर आप उसको समझ जाएंगे तो आंसर भी दे देंगे। क्या ये वर्ल्ड वॉर की जगह, क्या यहाँ पे वर्ल्ड वॉर हुआ था, तो इसके तो बाद में वर्ल्ड वॉर हुआ था, है ना, क्योंकि तभी नहीं होता जब किसी देश की आर्थिक स्थिति या उसके अंदर कुछ समस्या होती है। छत्तीस, चालीस, सोलह, भैया छत्तीस के अंदर कौन सा वर्ल्ड वॉर हुआ था ये भी कट गया। ये दो ऑप्शन बच रहे हैं, इनमें से बताओ कौन सा होगा। डी ऑप्शन जो दे रहे हैं भैया, डी तो इस छत्तीस की वजह से कट गया और ये कट गया था चालीस की वजह से। आ जाओ आंसर देख लो कहाँ गया। चलो इसका, इसका ना एक्सप्लेनेशन आई थिंक नहीं दिया तो मैं इसका बता देता हूं। जब दो सोलह के, चालीस के और चवालीस के अंदर, कितने, सोलह, चालीस, चवालीस के अंदर olympic गेम नहीं हुए थे। चलें भाई आगे चल लेते हैं। अब सवाल आ गया, at which of the following city have Olympic game not been held twice. दो बार olympic कहां पे नहीं हुए, ये सवाल पूछा है आपके एसएससी ने, मेरा सवाल नहीं है ये, आपके एसएससी ने ही पूछा है। बी आंसर बिल्कुल सही है। कहां पे दो बार, पेरिस में भी हो गए, लंदन में भी हो, अटलांटा और एथेंस। आओ देख लेते हैं कहां पे नहीं हुए। तो बी है हमारा इसका आंसर। अरे ये कहां पे लगा दिया इन्होंने, सोलह चालीस ये वाला है ना, सोलह चालीस ये वाला आंसर क्या है। चलो ये रहा डी आंसर इसका। एटलांटा के अंदर क्या है, दो बार olympic नहीं हुए। एथेंस के अंदर हुए थे छियानवे में, जो सबसे पहले एथेंस में हुआ था, फिर चार में हुए थे, कितने, दो हज़ार चार में एथेंस में हुए थे, पेरिस में उन्नीस सौ में। तो यही वो गेम है। ये भी सवाल बनता है कि भारत ने किस olympic में भाग लिया, उन्नीस सौ में। हुआ कहां पे था, पेरिस के अंदर। क्या हुआ था मेरे भाई, पेरिस के अंदर हुआ था। लंदन में हुए थे उन्नीस सौ आठ और अड़तालीस के अंदर। यहां भी हमने क्या जीता था, कल हमने देखा था गोल्ड हॉकी में। और ये क्यों महत्व रखता है ये वाला गोल्ड, क्योंकि हमने इंडिपेंडेंट के बाद सबसे पहला olympic में गोल्ड यही जीता था। ठीक है, एटलांटा में उन्नीस सौ छियानवे में हुए थे सिर्फ एक बार। ठीक है, दो बार इन सब में हो चुके हैं, दोनों में, एटलांटा में नहीं हुए। चलो Nova, where are the headquarter of International Olympic Committee, है ना, बड़ा आसान सा सवाल है। जितने भी स्पोर्ट्स के हेडक्वार्टर पूछ लें, लॉजन स्विट्जरलैंड में लगा देना और आगे बढ़ जाना, है ना। लॉजन स्विट्जरलैंड में इसका हेडक्वार्टर है इंटरनेशनल olympic कमेटी का। पहले इसके प्रेसिडेंट होते थे थॉमस बाग, अब बताओगे आप इसके प्रेसिडेंट कौन है। चलो।
चलिए प्यारे, ये भी सवाल आता है कि इंडिया जो olympic कमेटी है उसको किसने क्या फॉर्म किया था, तो ये वाला सवाल भी आपके एसएससी ने पूछा है। आप olympic के सवाल देखना, आप एसएससी के प्रीवियस ईयर देखना, आपको ये वाला सवाल मिल जाएगा। तो पेरेडी ने ना ये फाउंड करा था, पेरे डी कुमर्डिन एंड डेमरोस वेकलेस ने अट्ठारह सौ चौरानवे में, फिर छियानवे में ये गेम हुए थे। ठीक है भैया, करंट प्रेसिडेंट ये तो थॉमस बाक पहले के हैं, अब बताएंगे अभी लेटेस्ट कौन है। चलो दसवां, what is the Olympic motto Citius Altius Fortius. ये आपके जीवन में भी बड़ा महत्व रखता है ये। ये बताइए इनका मतलब क्या है। Faster higher deeper, faster higher stronger, bigger stronger taller, character altitude fortitude. बताएंगे इसका आंसर बताइए क्या होगा। तो साफ सा समझा, फास्ट होगा, हायर होगा और जो स्ट्रोंगर होगा, फोर्टियस मतलब जो स्ट्रोंगर होगा वो क्या बनेगा, क्या बनेगा भैया, विजेता बनेगा olympic. ठीक है, यही इसका मतलब है। साइटस एल्टियस फोर्टियस, इसका मतलब क्या है, स्विफ्टर हायर स्ट्रोंगर, है ना। और क्या है भैया, it was compose by अठारह सौ सत्तानवे। ये भी सवाल बनता है कि ये जो लोगो है किसने दिया था, ये लोगो जो है किसने दिया था, तो ये लोगो किसने दिया था, ये सवाल बनता है कि ये वाला लोगो फास्टर हायर स्ट्रोंगर किसने दिया था, तो ये भी किसने दिया था मेरे भाई, father of the Barton Pierre Coubertin, है ना, ये इन्होंने ही दिया था, ये जो आपका लोगो था। चलें, ए नहीं है मेरे भाई, ए पे क्यों जा रहे हो आप। चलो ये सारे सवाल हैं जो आपके पूछे गए हैं। आधुनिक olympic खेलों में महिलाओं ने, हमने सब पढ़ा, देखो रिवाइज कराता हूं एक बार मेरे साथ रिवाइज करना। पहला olympic गेम कब हुआ, अठारह सौ छियानवे एथेंस के अंदर। भारत ने कब पार्टिसिपेट करा, उन्नीस सौ में। उन्नीस सौ में कहां पे हुआ था, पेरिस के अंदर हुआ था। पहली बार महिलाओं ने भाग कब लिया, तो ये सवाल आ गया आपका, कब किस कौन से में पहली बार महिलाओं ने भाग लिया, कौन से olympic ने पहली बार महिलाओं में, तो जो उन्नीस सौ का पेरिस का गेम था जिसमें भारत ने पार्टिसिपेट करा, उसमें ही महिलाओं ने भी पार्टिसिपेट करा। याद रखेंगे जो भैया उन्नीस सौ का पेरिस का गेम था ना, उसमें ही महिलाओं ने भी पार्टिसिपेट करा था। चलो ये सारा डिटेल दिया है कि भाई भाग लेने वाले देश क्या थे, कितनी प्रतियोगिता थी। भारत ने स्थिति में क्या दो रजत पदक जीते थे, नॉर्मन पिचार्ड के द्वारा जीता गया, कलकत्ता स्थित एंग्लो एथलेटिक कमेटी के वो सदस्य थे, उसमें दो रजत पदक। आपको पूछ लेना कि भारत के कितने पदक आए थे, तो जो भारत को रिप्रेजेंट कर रहा था वो दो पदक लाया था जब पहली बार olympic ने भारत ने भाग लिया था। चलो अगला देख लेते हैं। At which of the following Olympic is Olympic flag, है ना, जो जो झंडा फहराया जाता है सबसे पहले कब लाया गया। ये सवाल सारे स्टैटिक्स है बेटा, मैं जो रिवाइज कराऊं ना, जैसे मैं आपको बताता जा रहा हूं वैसे ही याद कर लेना, सारी चीजें रट जाएंगी। उन्नीस सौ, अठारह सौ, उन्नीस सौ आठ।
उन्नीस सौ बीस, उन्नीस सौ अट्ठाईस में। चलो देख लेते हैं। तो 1920 में एंटवर्प में जो हुए थे ना, उसमें सबसे पहले फ्लैग सेरेमनी हुई थी। Olympic flag white in colour, originally made cotton. इसकी डायमीटर जैसे उसकी पूछ ली थी ना वॉलीबॉल कोर्ट की, ऐसे कभी-कभी डायमीटर पूछ लेगा, वो सारी चीजें आपके लिए लाया हूं, है ना। The emblem place the middle of twenty two zero six centimetre into sixty centimetre. The flag was design by Coubertin, है ना। ये बहुत विशेष महत्व रखता है कि भाई ये किसने दिया था, इसका मोटो किसने दिया था, कुबर्टिन ने। फ्लैग किसने दिया था, ये भी कुबर्टिन ने दिया था, ये याद रखना। In 1913 and it was first hosted by 1920 में एंटवर्प के गेम थे जहां हो रहे थे, वहां पे क्या है, ये पहली बार फ्लैग को, फ्लैग जैसे झंडा सेरेमनी होती है ना, वो करी गई थी। ठीक है मेरे भाई, तो आंसर क्या है आपका, 1920 एंटवर्प, है ना, याद रखना। चलो तेरहवां सवाल, निम्नलिखित में से आधुनिक olympic का जनक किसे कहा जाता? बहुत बार मैंने वो वर्ड आपके सामने यूज करा है कि मॉडर्न olympic का जनक किसको कहते हैं, तो हमारे पायरे डी कुबर्टिन। याद रखना, बहुत ही बार सवाल आया है, भूल मत जाना, बार बार आपको रिवाइज कराता चल रहा हूँ। ये इसकी डिटेल एक्सप्लेनेशन है, देख लेना, पहले भी बताई गई है। Which of the following country won the maximum number of medal at first Olympic game, है ना यार, सारा स्टैटिक्स का खेल है और जो इसके कॉन्सेप्ट को समझ गया ना मेरे भाई कि क्या पूछा। अब जो मैं बता रहा हूँ ना, जैसे मैं आपको याद करा रहा हूँ, रटा रहा हूँ, बार बार दिखा रहा हूँ, ये मैं आपके कॉन्शियस माइंड में ही फीड करना चाह रहा हूँ और कोई भी रीजन नहीं है इसका। चलो तो सवाल क्या है हमारा कि भाई अट्ठारह सौ छियानवे प्रथम, यार यूनानी होगा, ग्रीस में हुए थे, ग्रीस ही सबसे ज्यादा जीतेगा, यही विशेषता रहती है। पर अभी तो और भी देश आगे आने लगे, तो यूनान ने ही सबसे ज्यादा मेडल जीते थे, ये तो याद रखना। प्रथम स्थान किसका था? एथेंस, यूएसए प्रथम, ग्रीस दूसरा, जर्मनी तीसरा स्थान। तेरह देशों ने भाग लिया था, ये पहले भी बता चुका हूं, पहले भी बता चुका हूं। आंसर इसका यूनाइटेड स्टेट ऑफ अमेरिका है ना, ये आंसर है इसका, क्योंकि यहाँ पे दिया है प्रथम किसका था, यूएसए, दूसरा ग्रीस और तीसरा जर्मनी। आंसर इसका सी कर लेना मेरे भाई, क्या कर लोगे, सी आंसर इसका कर लेना। olympic लो पहली बार जो, एक तो आपने फ्लैग देख लिया 1920 एंटवर्प में फ्लैग, अब जो इसकी फ्लेम होती है सबसे पहले कहां पे यूज की गई थी, ये ये यार स्टैटिक्स है ना, तो आपको थोड़ी बोरिंग तो लगेगी यार, क्या एक ही चीज पढ़ा रहे हो, पर यार ये सवाल बनते हैं। मैं चाहता हूं कि एक भी नंबर नहीं जाना चाहिए, तभी सैंतालीस का टारगेट दिया था, तो ये सवाल उसमें महत्वपूर्ण है, है ना। चलो आ जाओ।
छियानवे, उन्नीस सौ आठ, अट्ठाईस या बीस, है ना। तो छियानवे में तो हुए थे, तब तो कोई फिल्म नहीं थी। आठ में लंदन में भी नहीं, एम्स्टर्डम में भारत ने गोल्ड जीता था, एंटवर्प में सबसे पहले झंडा हुआ था। तो आओ देख लेते हैं कि भाई लो सबसे पहले उसी में ही थी, जिसमें झंडा उसमें ही क्या लो। नहीं, अट्ठाईस वाले में जिसमें भारत ने हॉकी में सबसे पहला गोल्ड जीता था, वहीं भारत ने फिल्म भी ली थी। ऐसे याद कर लेना, उन्नीस सौ अट्ठाईस एम्स्टर्डम के olympic में फ्लेम जो होती है ना, जो ज्वाला होती है, फ्लेम जगह जगह जाती है, तो वो अट्ठाईस में जो झंडा था वो उन्नीस सौ बीस में एंटवर्प में हुआ था, है ना। चले भाई चलो, आंसर है हमारा अट्ठाईस के एम्स्टर्डम में, है ना। यही बच रहा था, अगर पहली जो चीजें बताता रहा हूँ याद है तो आप आराम से कर लेंगे। Which of, uh, which team in the end of the procession of athlete the opening ceremony of the Olympic game। अब ये पूछ लिया, जो olympic गेम है ये सारे सवाल आप ही के पेपर के हैं। जो ओपनिंग सेरेमनी में होता है सबसे आगे झंडा लेके कौन चलता है, कैसे डिसाइड होता है कि भाई सबसे आगे ये चलेगा और सबसे पीछे वो चलेगा। Hosting nation Greece, hosting nation भाई next Olympic, hosting nation previous Olympic, है ना। तो आपको पता है, कभी इस चीज को नोट करा है आप देखते हो कि भारत का ध्वजवाहक कौन है, तो आप देखते हो भारत का ध्वजवाहक इस पोजीशन पे चल रहा है, उस पे चल रहा है, तो आखिर ये क्यों होता है? तो आओ हम देख लेते हैं क्यों होता है। तो जो मेजबान देश होता है ना, जो होस्टिंग कंट्री होती है, जो होस्टिंग कंट्री होती है वो ही सबसे आगे उस झंडे को लेके चलती है, है ना भाई। तो आंसर हमारा हो जाएगा मेजबान राष्ट्रीय होस्टिंग नेशन। अंग्रेजी के अलावा कौन सी भाषा अंतर्राष्ट्रीय olympic की समिति की आधिकारिक भाषा है? एक तो है इंग्लिश, क्या जैसे आप अगर यूएन की पढ़ोगे, यूनाइटेड नेशन की ना पांच भाषा है, पांच भाषा है, इंग्लिश है, फ्रेंच है, है ना, मंडेरिन है जो चाइनीज वाली लैंग्वेज है, वो भाषा पांच भाषा यूएन की है। तो वहां पे भी एक अंग्रेजी है, उसके अलावा कौन सी भाषा है आप क्या बताओगे? सोचो, आप कॉमन सेंस लगाओ, कौन सी भाषा होनी चाहिए? क्या फ्रेंच होगी, स्पेनिश होगी या जर्मन होगी? तो एक ही भाषा है जो यूएन में भी बोली जाएगी, वो है हमारी फ्रेंच भाषा। क्या फ्रेंच? एक इंग्लिश बोली, एक इंग्लिश आधिकारिक भाषा है किसकी? olympic की, और दो दूसरी है फ्रेंच। कौन सी है मेरे भाई? फ्रेंच। ये दो भाषा olympic की भाषा है। ये सवाल आपके सारे। olympic चार्टर के अनुसार olympic खेलों की प्रतियोगिता की अवधि इससे अधिक नहीं हो सकती। कितने दिन तक olympic चल सकते हैं मैक्सिमम? सब बोर हो रहे होंगे यार, क्या पढ़ा रहे हो सर, क्या आता है। देखा आपने उन्नीस सौ अड़तालीस वाला कल सवाल, तीन सवाल देखे थे मैंने तेईस के पेपर में, और मैंने आज सोचा कि पहले olympic ही उठा लेता हूँ। मैक्सिमम कितने दिन तक olympic गेम चल सकते हैं? तो आ जाओ, कितने दिन तक चल सकते हैं? तो मैक्सिमम सोलह दिन की अवधि। और ये तो कितनी बार पूछा है, अभी शायद सीजीएल के उसमें मैं बैठा था उसी की किसी शिफ्ट में भी पूछा है ये कि भाई सोलह दिन तक मैक्सिमम ड्यूरेशन के लिए olympic चल सकता है, इससे ज्यादा नहीं, है ना। सोलह दिन याद रखना।
olympic में किस olympic खेल में पहली बार शपथ ली गई? शपथ लेते हैं ना, देखो झंडा, शपथ, फ्लेम, सवाल बनते हैं, हमेशा बनते हैं olympic से। और एक सवाल जैसे ही आप खट्टे देने सी करोगे ना, ऐसा लेवल का कौन यार ये आ गया पढ़ा हुआ, एक अलग लेवल का कॉन्फिडेंस आ जाता है। सबसे पहले शपथ कहाँ पे ली गई थी? तो मेलबर्न में ली गई थी। कहाँ पे ली गई थी? मेलबर्न में 1956 के में क्या ली गई थी? मेलबर्न। अब एक बार मेरे साथ थोड़ा सा रिवाइज कर लेना, 1920 का एंटवर्प में हुआ था। क्या हुआ था? एंटवर्प में हुआ था गेम। इसमें क्या था? हमारा फ्लैग होस्ट किया था। क्या किया था? Flag host. 1928 का, एक बार मेरे भाई ये ना देख लेना, जो फ्लैम है ना olympic फ्लैम, उसको यूज हुआ था। और ये कहाँ हुआ था? एम्स्टर्डम में। क्या हुआ था? एम्स्टर्डम के अंदर क्या हुआ? होस्टेड हुआ था ये 1928 का। 1920 में फ्लैग, फ्लेम और जो आप शपथ है, है ना, जो शपथ है जिसको हम ओथ सेरेमनी कहते हैं, तो ओथ ली गई है कहाँ पे भैया? 1956 के मेलबर्न। एक सवाल नहीं छोड़ूंगा आपका, एक भी olympic से निकल जाए बाहर, सवाल आ जाए तो मुझे कह देना आके। चलो अगला देख लेते हैं। Which of the following athlete won the maximum number of individual gold medal at a single Olympic? तो ये तो माइकल फेल्प्स आपको पता है, तैराक हैं ये, यूएसए के सबसे ज्यादा जीते हैं। अठारह सौ छियानवे में कौन सा आधुनिक olympic खेलों का पहला चैंपियन कौन बना था, जिसने सबसे पहले प्रतियोगिता कोई जीती थी? जब एथेंस के अंदर अठारह सौ छियानवे में गेम हुए थे, सबसे पहले प्रतियोगिता में किसने मेडल जीता? ये सवाल भी आपके पेपर में आया है। तो ये डी है हमारे, क्या हमारे डी जेम्स कोनोली, बहुत बार आया ये भी सवाल। जेम्स कोनोली यूएसए के पहले ऐसे प्लेयर थे जिन्होंने पहले olympic में पहला पदक प्राप्त किया था। स्टैटिक्स जीके मेरे भाई थोड़ी सी रटनी पड़ेगी। चलो ये सारी डिटेल आप देख। कौन सी महिला olympic चैंपियन थी? पहली महिला olympic चैंपियन पूछ लिया, पहले भी देख लिए आपने और ये देख लिए, तो लुइस मार्टिन पहली थी। कौन सी थी? लुइस मार्टिन पहली olympic चैंपियन थी। और जो हमारे कोनोली थे वो हमारे पहले olympic के चैंपियन थे। ये सारे सवाल यार आपके पेपर में आए हैं, है ना, सारे सवाल आपके पेपर में है। तेईसवां सवाल, भारतीय olympic व्यक्तिगत पदक जीतने वाले कौन से ऐसे व्यक्ति थे, व्यक्तिगत पदक जिन्होंने जीता था? तो ये तो केडी जाधव है, आपको भी पता होगा, पर ईयर देख लेना कहाँ पे जीता था, ये बहुत बार पूछा है। केडी जाधव ऐसे हैं जो पहले इंडिविजुअल जीते, और उन्नीस सौ बानवे का क्या था? हेलेंस्की का। हेलेंस्की का क्या था भैया? olympic था, जिसके अंदर किसने? केडी जाधव ने मेडल जीता। चलें भाई आगे चल लेते हैं। कांस्य पदक और इन्होंने जीता था, क्या जीता था? कांस्य पदक इन्होंने जीता था। चलो आगे देख।
ब्रोंज मेडल है, ब्रोंज मेडल जीता। चौबीसवां, ध्यानचंद ने इनमें से किस olympic में, है ना, ध्यानचंद का बहुत नाम सुना है आपने यार, ये क्लास ना मजा, अगर आप एक बार रिवाइज कर लोगे, पीडीएफ पढ़ लोगे ना, बड़ा मजा आ जाए। कहाँ पे जीता था? तो सबसे पहले olympic एम्स्टर्डम में हुए थे, मतलब हॉकी का पहला पदक जीता था, और ध्यानचंद को उसी में जादूगर कहा गया था 1928 के olympic में, है ना। किसमें? 1928 के olympic में। 1928 के में गोल्ड मेडल जीतने वाले, है ना, गोल्ड मेडल जीता, पर जो ध्यानचंद ने जीता था, देखो सारा स्टैटिक्स का खेल है यार, है ना, स्टैटिक्स का खेल है। 1936 के बर्लिन में क्या जीता था? ध्यानचंद ने पहला स्वर्ण पदक जीता था, जो हिटलर ने भी इसको कुछ संज्ञा दी थी, है ना। चलो, निम्नलिखित में कौन सा भारत की स्वर्ण पदक जीतने वाला एकमात्र विजेता है? तो भैया अभिनव बिंद्रा जी एकमात्र विजेता हैं, ए आंसर। तब कौन सा शहर ग्रीष्मकालीन दोनों olympic का विश्व का पहला शहर बन गया जहां पे दोनों ही olympic हुए, समर olympic और विंटर olympic? तो ऐसा तो एक बीजिंग ही कर सकता है, चाइना की, है ना, चाइना की राजधानी बीजिंग ही कर सकता है। बीजिंग के अंदर जो विंटर और समर दोनों olympic हो चुके हैं, ये भी सवाल आपके एसएससी का है। 2008 में इसने क्या किए थे समर के, और 2022 में विंटर olympic की मेजबानी किसने करी थी? चाइना के द्वारा की गई। पहला शीतकालीन olympic, देखो आपने ग्रीष्मकालीन तो पढ़ लिया, अठारह सौ छियानवे में हुआ था। जो विंटर दो olympic होते हैं, एक समर olympic, विंटर olympic. महत्वपूर्ण समर olympic ही होते हैं, पर विंटर भी होने लगे। तो पहला कब हुआ था? तो कब हुआ था? 1924 के अंदर। 1924 में पहला विंटर olympic हुआ था। भैया ये पहले वाले कॉन्सेप्ट ना बहुत बार आपकी परीक्षा में पूछे जाते हैं। चलें आगे बढ़ लेते हैं, नोट्स पढ़ लेना, बड़े अच्छे हैं। ग्रीष्मकालीन किस बार आयोजित किए गए हैं ना, पहला यार ये तो ग्रीष्मकालीन तो बहुत बार रटा चुका हूँ, अट्ठाईस कभी नहीं भूलोगे आप, है ना। चलो olympic रिंग में कौन सा एशिया का, अब देखो रिवीजन स्टार्ट हो गया आपका, है ना। वो सवाल जो मैं बताता आ रहा हूँ ना, अब उससे क्या है आपका रिवीजन स्टार्ट हो गया अगर आपने पढ़ा है। पीला कलर कैसा होता है? एशिया का। रेड कलर होता है अमेरिका का। बच्चे कंफ्यूज हो जाते हैं पेपर में। हरा कलर होता है ओशेनिया का, ओशेनिया है ना, कभी कभी ऑस्ट्रेलिया भी दे देता है, तो ऑस्ट्रेलिया से कंफ्यूज मत हो जाना, हरा कलर लगा देना। और ब्लैक कलर मैंने फिर बता रहा हूं अफ्रीका का है, किसका है बेटा? अफ्रीका का है, ये याद रखना। और जो ब्लू कलर है, ब्लू है पानी, पानी मतलब यूरोप जा रहे हो आप, यूरोप ठंड में, है ना। चलिए अगला चल लेते हैं, ये सारी चीजें बता चुका हूं। अंतर्राष्ट्रीय olympic समिति में पहली भारतीय महिला कौन सी है? ये लेटेस्ट सवाल है। olympic कमेटी में नीता अंबानी गई थी, इनमें से मत लगा देना कोई। olympic कमेटी में पहले नीता अंबानी ही गई थी।
olympic पदक जीतने वाली पहली भारतीय, देखो आपने केडी जाधव उन्नीस सौ बानवे हेलेंस्की के गेम में पढ़ लिया, अभिनव बिंद्रा पढ़ लिया आपने, है ना। अब पूछ लिया कि पहली भारतीय कौन है जिसे क्या मिला है, olympic मिला है, olympic में पदक जीता है कर्णम महेश्वरी। और इसको देख लेना कहाँ मिला पदक जीते पहली है जिन्होंने भारोत्तोलन में 69 केजी में, कितना भैया 69 केजी में सिडनी olympic हुए थे, उसके अंदर कांस्य पदक जीता था, कांस्य पदक जीता था सिडनी के अंदर, याद रखना। चलो शीतकालीन दो हज़ार अठारह निम्नलिखित किस देश पर प्रतिबंध लगाया, तो ये तो भैया रूस के ऊपर लगाया गया था, रूस के ऊपर फिर से प्रतिबंध लगा था, पहले भी एक बार लग चुका है विंटर olympic में, है ना। चलो दो हज़ार अठारह दो हज़ार बाईस शीतकालीन कहाँ पे आयोजित किए गए, तो ये तो अभी आपको बता, बीजिंग चाइना की राजधानी अभी बताया था, जो एकमात्र ऐसा शहर है, ना कि देश, एकमात्र ऐसा शहर है जिसने विंटर और समर दोनों olympic को होस्ट करा है, वो हमारा बीजिंग चीन के अंदर ही है। olympic जीतने वाले व्यक्तिगत पदक भारतीय कौन है, तो आपको पता है भैया व्यक्तिगत तो अभिनव बिंद्रा ही है, अभिनव बिंद्रा ही है। भारत ने हॉकी में पहला पदक, तो ये मैं पहले बता चुका हूं, उन्नीस सौ अट्ठाईस में भारत ने हॉकी में पहला पदक जीता था। अब आपका रिवीजन स्टार्ट हो गया, अब आप ना जल्दी जल्दी आंसर दे सकते हैं, चालीस नंबर से भी ऊपर आएंगे, बेफिक्र रहो, है ना, अट्ठाईस में, ठीक है। चलो किस देश ने सर्वाधिक olympic की मेजबानी की है, तो भैया एक ही मात्र देश है जिस कर सकता है, चार की, बत्तीस की, चौरासी की, छियानवे की, कौन है, यूएसए ने की है। किसने की है मेरे भाई, यूएसए ने ही कही है। अड़तालीस olympic भारत के कप्तान कौन थे, ये मैंने कल ही बताया था आपको। और देख लो ये सवाल बेटा कहीं से और से नहीं बनते। इंडिपेंडेंट मिलने के बाद भारत में सबसे पहला olympic हुआ और पदक जीता था, जिसके कैप्टन थे किशन लाल। कौन थे भैया, किशन लाल। पूरी हिस्ट्री दे रखी है किस तरह से कैसे जीता, और यही स्टैटिक्स की विशेषता भी है। व्यक्तिगत पदक जीतने वाले स्वतंत्रता के बाद, तो स्वतंत्रता के बाद व्यक्तिगत पदक जीतने वाले, ये देखो पूरा नाम दे दिया। एसएससी ना कभी कभी ऐसे भी पूछती है कि केडी जाधव का पूरा नाम क्या है। जैसे एक बार पूछा था पीटी महे पीटी उषा का पूरा नाम क्या है, एक बार पूछ लिया था पीवी सिंधु का पूरा नाम क्या है, है ना। और ये तो हरियाणा के एक पेपर हुआ था उसमें भी पूछा था पीवी सिंधु का पूरा नाम। तो क्या है भैया, याद रखना, खमसुबा दादा साहेब जाधव, केडी जाधव कहते हैं, जिन्होंने सबसे पहले अपना क्या है पदक जीता था इंडिपेंडेंट के बाद उन्नीस सौ बानवे में। चलो ये अब olympic के मुझे लगता है यार इससे बाहर सवाल तो नहीं बनेंगे, है ना।
मैंने बहुत हद तक olympic के सारे सवाल लेके आने की कोशिश करी है कि पहली महिला कौन थी, पहले पुरुष कौन थे, पहला olympic कहाँ हुआ, पहली फ्लेम कहाँ पे यूज हुई, है ना। अगर आप, जैसे मैं बोल रहा हूँ, अगर आप दिमाग में रिवाइज करेंगे ना, चलो मैं ना आपको दो सेकंड देता हूँ, दो दो, दो मिनट देते हैं, रिवाइज करते हैं। सबसे पहला olympic कहाँ हुआ था? आप अपने मन में सोचोगे अठारह सौ छियानवे में एथेंस के अंदर हुआ था। भारत ने कब पार्टिसिपेट करा था? उन्नीस सौ के अंदर करा था, जब पेरिस के अंदर गेम हुए थे उन्नीस सौ में भारत ने पार्टिसिपेट करा था। पहली बार महिला ने पार्टिसिपेट कब करा? तो उन्नीस सौ के अंदर पेरिस में ही पहली बार महिला ने पार्टिसिपेट करा। सबसे पहले जो फ्लैग था होस्टेड कौन से olympic में किया था? सोचो, उन्नीस सौ बीस एंटवर्प के सबसे पहले olympic में फ्लैग। फ्लेम सबसे पहले एम्स्टर्डम का उन्नीस सौ अट्ठाईस का हुआ था, उसमें सबसे पहले फ्लेम यूज करी गई थी, है ना। भारत ने पहला व्यक्तिगत पदक के डी जाधव ने जीता था उन्नीस सौ बानवे के अंदर। अगर हम देखें भारत ने पहला गोल्ड मेडल हॉकी में उन्नीस सौ अट्ठाईस के एम्स्टर्डम गेम में ही जीता। भारत में जब ध्यानचंद हॉकी के कैप्टन थे तो वो कौन से ईयर में हुआ था? उन्नीस सौ छत्तीस के ईयर में हुआ था हेलेंस्की में, जिसमें ध्यानचंद ने गोल्ड मेडल जीता था। इंडिपेंडेंट के बाद उन्नीस सौ अड़तालीस में भारत ने हॉकी में गोल्ड मेडल जीता और उसके कैप्टन थे किशन लाल। यार क्या मजा आ गया, क्या मजा आ गया भाई। olympic कुछ बचा, olympic का सत्यानाश पंचनामा कर दिया और रिपोर्ट बना दी ऐसी कि पेपर में अगर आ गया तो आप नहीं भूलो। जय इंजीनियर, विजय इंजीनियर, नमस्ते, टाटा बाय बाय। कल फिर मिलते हैं एक शानदार टॉपिक के साथ, है ना। देखूंगा स्टैटिक्स का कोई अच्छा सा टॉपिक इतने ही सारे सवालों के साथ लेके आऊंगा। टारगेट हमारा अभी भी सैंतालीस आउट ऑफ पचास है। चलिए मिलते हैं, जय हिंद, वंदे मातरम।